नमस्कार SBT News में आपका स्वागत है पेश 29 अगस्त मंगलवार सुबसवा 11 वजे राजिसान की बड़ी खबरें रूस के रास्पती वुलामी दिर पुतिर ने सुमार को प्रधान मंत्री नरेंडर मुदी से टेलीफोन पर बादचित की प्रधान मंत्री कारेलन एक बयान में ये ज़ान करे दी प्रधान मंत्री के मुदाबिक टालिफोन पर हुई इस बादचित के दौरान रास्पती पुतिर ने 9-10 सितमबर को नई दिली में होने वाले G20 शुकर सम्मिलन में भाग लेने में और समर्थता व्यक्ति की और पिधान मंत्री को बदाए कि इस बैठक में रूस का परतिने दित्व रूस के विदेश मंत्री सरगेई लावरो करेंगी प्यासान में विस्टे चार निरोदक ब्यूरो जिन्जुनु जिले के पचेरी थाना के हैड कॉंस्टेबर रमेश कुमार को आज 10,000 रूपए के रिश्वत लेते रंगे हाथ गरिफतार किया आरोपी जुन्जुनु जिले के पचेरी थाने की भालोट पुलिस चौकी का इंचार्ज है ये कारवाही एसी भी जुन्जुनु के अत्रिक्त पुलिस अदिक शक इसमाईल खान की नेतरत हुमें की गई उन्होंने बताया कि गरिफतार आरोपी रमेश कुमार है वो जुन्जुनु जिले के सुरजगड के चीमा का बास का रहने वाला है और जुन्जुनु जिले के पचेरी थाना के अंतरगत भालोट में चौकी प्रभारी के पत पर कर रहत है और अड़ा के मुख्य मंत्री मनोहर लाल खटर ने विधान सभा के मौनसुन सत्र के दूसरे दिन घोशना की कि सरकार ग्रूप A B कैटेगरी की नौकली में भी करमचारियों को प्रोमोशन में 20 प्रतिशत रिजर्वेशन देगी इसके अलावा परिवान मंत्री मूल चंड शर्मा, कौंगरिस विधाय गीता भुकल ने भी मुख्य मंत्री की घोशना का समर्थन किया भाचपा के लिए बार मेर विधान सभा सीट पर उमिदवार तैय करना मुश्किल हो गया है ऐसा इसलिए नहीं कि तीन बार से लगातार यहां भाचपा हारी है असल में 1952 से अब तक केवल एक बार ही भाचपा ने यहां जीत दर्ज की है बार बार हार रही भाचपा के तमाम प्रयोग विफल होने के बाद अब प्रदेश से लेकर के इन रिस्तर तक के नेताओं का मन्थन चल रहा है कि बार मेर मेर में ऐसा कौन सा चेहरा उतारा जाए जो भाचपा को होड़ सीट में मुकाबले की सिती में लाए पश्य मंगाल की मख्य मंत्री ममता बनर जी ने सोमवार को कहा कि लोगसभा चुनाव दिसंबर में हो सकते हैं भाचपा ऐसा करा दे तो हैरानी नहीं होगी हमने बंगाल में CPM की शासन को खत्म किया है अब लोग राजे के गवर्नर सीवी आनंद बोस को चलेंज भी दिया है बोली राजेपाल को चुनी हुई सरकार से पंगा नहीं लेना चाहिए वो समयधानिक नियमों का उलंगन कर रही है मैं इस पत्का सम्मान करती हूं लेकिन उनकी समयधानिक गत्विधियों का सवर्थर नहीं करत राजेसान का राजनितिक रन सरकार के रिपीट और डिलीट के भवन में फसा है ये तो विधान सपा चुनाओं के बाद ही तैह हो पाएगा कि जनता का आशिरवात किसे मिलता है फिलाल कुछ सीटे दोनों पार्टियों के लिए गले की हड़ी बनी हुई है दोनों ही राजन सूचीत जाती जन जाती वित्ता एवं विकास सहकारी निगम को 24 करोड 56 लाक रुपए की राशी उपलप्त कराज़ो आने के लिए अत्रिक्त बजट प्राफधान को सहमती और जापुर के जोटवाड़ा में स्टेडियम के निर्मान के लिए 10 करोड रुपए की स्विकृत लोट ने दे दी है ऐसे मेर अक्षावंदन के दिन 30 अगस बुद्वार को महिलाओं के लिए प्रदेश की सीमा में सभी रोडवेज बसों में यात्रा निशुलक रहेगी लेकिन इस बार निशुलक के यात्रा का पूरा लाव महिलाओं को मिलने के संभावना नहीं हैं वज मंतरी गुजिंद्र सिंग शेखावत पर फिर से निशाना साधा है मुझे संदे है कि मंतरी के इशारे पर ही मध्यपरदेश सुप्रीम कोड गया है घलोध ने एक मीडिया से बाचित में कहा कि अगर प्रदान मंतरी देश में एक और रास्टे पर योजना घोशित कर दे त के पिलानी रोड से दो पैतरक आवास पर सुवार सुबह चूरू की एसीबी टीम ने तलाशी अभियान चलाया एसीबी कोड़ अजमेर के आदेश पर ये कारवाई हुई सुमवार सुबह चुरू एसीबी टीम चिड़ावा पहुंची और दिव्या मितल के भाई निखिल की मौजूदगी में सीज पैत ट्रक मकान को खोला और मकान की तलाशी ली चार घंटे के सर्च के बाद दोपायर करीब डिड़ बजी एसीबी टीम खाली हाथ लोट आई केने मंतरी गजेंदर सिंग शेखावत द्वारा किये गए मानहानी के केस में आज एक बार फेर सी हमशो गैलोद दिली की राव जेवन्यू कोर्ट में पेश हुए सीकर पुलिस ने एक बड़ी कारवाही करते हुए बाबाशियाम के मासिक मेली में चैन स्नेचिंग और पॉकेट मारी गिरोह का पड़दा फाश किया पुलिस ने एक अभियान चला कर 20 महिलाओं साई 35 संदिक्दों को हिरासत में लिया है दरसल सीकर में बाबाश्याम के मेली में चैन स्नेचिंग और पॉकेट मारे गिरोहु काफी समय से सकुए थे पुलिस को चैन स्नेचिंग और पॉकेट मारे के लगाताई शिकायती मिल रही थी इसके बाद पुलिस ने दो दिन से अभियाण चलाया यूवक कॉंग्रिस के रास्टे सचेव अबमरास्तान सह प्रभारी धीरश सिंग ने आगामी विधानसभा चुनावों में टिकट वितरण में संगठन के एहम भागीदारी होने का दावा किया है। उन्होंने कहा कि टिकट के लिए युवा कॉंग्रिस सौफ विस्दी दावेदारी करेगे जो जिताओ होगा उसे टिकट भी देंगे। सिंग ने ये बात रविवार को जिला कॉंग्रिस कमिटी कारेले में कही। उन्होंने कहा कि राइपूर अधिवेशन में भी ये निने किया था कि चुनाव में 50% धीवाओं का अफसर दिया जाएगा। मुंबई में इंडिया गडवंदन की होने वाली तीसरी एहम बैठक से पहले सीम नितिश कुमार ने बड़ा बयान दिया है। चर्चा हो रही थी कि इस बैठक में नितिश कुमार को संयोजग बनाने के तयारी है लेकिन आज पटना में पत्रगारों से बात्षीत में उन्होंने कहा कि हमें कुछ बनना ना मेरी कोई व्यक्तिकत इच्छा है ना तो वो दूसरे लोगों को बनाये जाएगा। हम तो सब को एक जुट होकर करना चाहते हैं और सब लोग मिलकर चुनाव लड़ें हम तो सब के हित में चाहते हैं। रोजगार के अच्छे आफसर हैं। तो फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।